स्टोरी टाइम E&Di उत्तरब्रदेश का स्टोरी टाइम मैं रादक हूँ और मैं चंचल और हम कहानियों की रंगी दुनिया में रहते हैं चलो हमारे साथ ये बताईए बच्चों आप समर वकेशन्स में अपनी नानी के घर जाते हैं ना आप ही की तरह दो बच्चे जोश और जिग्यासा अपनी नानी के घर गए हैं तो चलिए सुनते हैं इनकी स्टोरी फूट फूट टेस्टी फूट जोश और जिग्यासा की नानी एक बहुत सुन्दर विलेज में रहती थी वहाँ जोश और जिग्यासा के कजिन्स नीटू मीटू भी आए हुए थे सब बच्चे साथ में खूब मस्ती करते थे आईए सुनते हैं समा वेकेशन में बच्चो का दिन कैसे शुरू हो रहा है जिग्यासा जोश नीटू मीटू सुबा हो गई है चलो अब उठो कितनी देर तक सोगे तुम लोग अरे नानी सोने दोना थोड़ी देर और कितनी जल्दे उठा रही हो जी नानी उठा हूँ अरे वाँ तुम लोग तो बहुत जल्दी आ गए बच्चो सब लोग अपना अपना ग्लास उठाओ मैंने सब के लिए ना मिल्क रेडी कर दिया है नानी आई डोंट लाइक मिल्क मैं नहीं प्यूँगा तुम्हारी मम्मा को भी बच्पन में मिल्क बिल्कुल भी पसंद नहीं था पता है मिल्क आपके लिए बहुत फाइदेमंद है ये आपकी हड्डियों को बहुत मजबूत बनाता है ओके मेरी प्यारी ग्रैंड मा पी ही लेता हूँ आपकी बात कैसे टाल सकता हूँ ओ मेरा प्यारा बच्चा अब ये बताओ बच्चों आप लोग ब्रेकफर्स में क्या-क्या खाओगे ब्रेकफर्स अरे वा नानी आपको तो काफी इंग्लिश आ गई है हाँ जिग्यासा अब मुझी अपने बच्चों से बात करने के लिए इंग्लिश तो सीखने ही पड़ेगी I love you नानी You are so sweet हाँ हाँ चलो अब सब बताओ कि ब्रेकफर्स में क्या-क्या खाओगे Grandma, I will eat paratha and curd I will eat porridge Nानी, I will eat bread and butter चलिए नानी, मैं आपकी help करती हूँ हम दोनों मिलकर breakfast बनाते हैं Breakfast के बाद सभी बच्चे ग्रैनपा के साथ विलिज की सेर को निकल पड़ते हैं रास्ते में बहुत सारे animals, birds, trees and fields देखकर सब बच्चों को बहुत मजा आ रहा था चलते चलते सब बहुत थक गए and they all sat under a peeple tree near the pond वहां कुछ विलिजर से नेट की help से फिश कैच का रहे थे Grandpa, why are they catching fish? Neetu, they will eat it in the afternoon meal Oh, they will eat fish for lunch Yes, they will eat it for lunch But Nanu, हम तो fish ही नहीं खाते हैं Yes, George, we are vegetarians We eat food which comes from plants Achcha, Nanu, उनको vegetarians कहते हैं Then what do we call people who eat fish, egg, chicken and meat? जिग्यासा, जो लोग fish, chicken, egg and meat खाते हैं उनको non-vegetarians कहते हैं Nanu, it means food, plants and animals दोना से मिलता है Yes, बिटे, अच्छा बच्चो, शाम होने वाली है, चलो सब घर चलते हैं बाती करते करते, सब बच्चे घर पहुँचते हैं आगे बच्चो, so what would you like to have in dinner, my dear grandchildren? Grandma, I will eat matal paneer for dinner Nani Ma, I will eat whatever you cook Nani, आपको तो पता है मेरा favorite food I will eat puri aloo for dinner वाओ, Nani, आपने खीर भी बनाई है ये तो मेरा favorite dessert है Nani, dinner करके तो मज़ा ही आ गया Nani, मुझे तो breakfast बहुँआ टेस्टी लगा था Our grandma is the best Hip, Hip, Hooray! Hip, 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 Hooray! Hip, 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 Hooray! tim wam कर्स प्रेम